यो अभी हम लोग पसे थे हैं एक जाम टोड़ चैनल पर और आपसे बता दें सिक्षक बहाली को लेकर बहुत बड़ी अपडेट है पहला दिन कितना आवेधन गिरा इसके बारे में संपुर्ण जनकारी यहां पे दिया जाएगा और इसी से आपने माल लगा सकते हैं कि कुल आवेधन कि शंक्या कितनी हो सकती है लेकिन जब ही आप देखते हैं कोई भी बहाली आता है यदि उसमें क्रैइटरिया नहीं होता है तो लगतार बहुत चारे आवैतन गिर लेकिन इसमें बहुत चार्डा कंडिशन है जनरल यह भरती है नहीं तो इस में बहुत ज्यादा आवेदन आने की संभावना बहुत कम है सिट की अपेक्षा यहीं दूसरा वेकैंसी रहाता तो देखते हो यह आप बारा लाग पंद्रा लाग अठार लाग के वल दो हजार सिट होता है तो पहुंच जाता है लेकिन इसमें उतना नहीं पहुंचेगा जिस अपेक्षा में करेंगे फिर भी यदि आप चाहते हैं अपने एक सीट कंफर्म करना तो आप अच्छा तरीका से तैयारी करें और तैयारी में जोड़ दें जो भी अभ्यरति इस फर्म को भर रहे हैं कोशिश करें कि अच्छा तरीका से ध्यान पूर्वा सही समय पर भर लें चुकि अंद म बहाली के लिए पहले दिन आये 500 आवेदन देखेगा क्या है अब बीपी एसी ने बिहार में एक लाग सत्तर हजार सिक्छकों की भरती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया गुरुबार से शुरू कर दिये पहले दिन ही रात आठ बजे तक 2000 से अधिक अभ्यरतियों पंजी करण कराया देखिए पंजियन कराना और उसमें आवेदन गिर्यादुनों में अंतर हैं पंजियन कराया वहीं 500 देलाइन अधिक छात्रों ने सब्सक्राइब करें तो आप सब्सक्राइब करें तो आप सब के लिए बिस्ट बूक होगा चक्छू परकासन का यहां पर देखेंगे बिप्स के लिए सबसे पहले बता दे सिक्षक पातरता वन टू फाइब के लिए आप यह दि भरती चाते उसके लिए समान अध्यान के दिये गया है और यह दि बात करेंगे तो शंपून इश में आप देख सकते हैं सबी महत्पून कोश्चन होंगे 120 होंगे वहीं आप बात करेंगे भासा के लिए तो प्रात्मिक मादमिक शिक्षकों के लिए भरती 2030 के लिए भासा दोनों दिया गया है यानि कि अंग्रेजी वाहिंदी दोनों लेकर आप अध्यान कर सकते हैं बहुत जबरजस्त होगा सब्सक्राइब आप नहीं लिए तो इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं वहां से आप जाकर ओनलाइन अफलाइन दोनों माध्यम में ले सकते हैं चमादमिक सिक्षक है आपद है आवेधन प्रक्रिया सुरू करने से से एक दिन पहले बीससी ने आवेधन के इसकेन कोफी अफलोड करेंगे उसका साइच शौक के वीज़े जादा नहीं होना चाहिए अब देखिए जिस तरीका से यह आवेधन गिरे हैं यदि इसी प्रकार से देखा जाए तो आवेधन तो बहुत कम होंगे लेकिन इस तरीका से नहीं गिरेंगे पहला दिन है बहु से मैं आपको जरूर बताऊंगा ताकि आप देख लेंगे और अपनी अच्छा तरीका से आप आवेधन करेंगे किसी परकार का कोई समस्या नहीं और एक बात मैं बता दू जो भी अभ्यरती इस वीडियो को देख रहे हैं मेक्सिमम लोगों का सेयर करें अभी भी समय है जो सिटे टू जुलाई वाले अभ्यरती है यादि उनको सामीर कर लिया जाता है तो अच्छा होता ताकि वो भी इस फर्म को भर सकते थे भर ले और इसे फर्म भरने से उनको भी मौका मिल जाएगी चुकि कैलेंडर तो है नहीं कि प्रते एक साल वेकेंसी निकलेगी इसको ले एला